हाई गैस मैं हूँ आज एक नहीं क्वेरी के बारे में बात करेंगे क्वेरी है कि मैंने आपको ब्लॉग पड़ा है ओटीसी ड्रक्स के बारे में और मैं यह जानना चाहता हूं कि अगर मैं ओटीसी प्रोड़क्स की एकोमर्स वेबसाइट सुरू करूँ तो उसके लिए मेरे ऑटीसी ड्रग की बात करते हैं तो उसका मतलब यह नहीं होता कि कि ऑटीसी ड्रक्स को में अच्छेmar की जूरत नहीं पढती कि कि जब भी otis product को बेचने की बात आती है, online या offline जब भी हम उसको बेचते हैं, तो उसके लिए हमें prescription की जुरत नहीं होती, बिना prescription के भी हम उनको बेच सकते हैं, क्योंकि online अगर हम बेचना चाते हैं, offline तो आपको prescription drugs भी बिना prescription के मिल जाती है, लेकिन जब online selling की बात आती है, तो बिना prescription के drug बेचना illegal होता है लेकिन जब OTC drugs की बात होती है तो चाहे आप उसको online बेचर हो चाहे offline बेचर हो तो वहाँ पे आपको doctors की prescription की जुरत नहीं पड़ेगी तो अगर आप e-commerce website शुरू करना चाहते हो OTC product की तो वहाँ पे आपके पास license होना कंपल सरी है केवल आप को ज जाते हो जो केवल GST number पे ही बेचे जा सकते हैं तो ऐसी कोई OTC की list नहीं होती सारी OTC products के लिए जो फार्मा में आते हैं उनको बेचने के लिए आपको license की जूरत पड़ेगी और GST number की जूरत पड़ेगी अगर आप अपने e-commerce portal पे केवल बिना license के GST number के साथ ही बेचना ज बेचिन